हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि Windows Server 2012 में हम DHCP Reservation कैसे करते हैं। तो इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए चलिए चलते हैं उस Windows Server 2012 के ऊपर जिसके ऊपर हमने DHCP role को इंस्टॉल कर रखा है। तो देखिए मैं उस Windows Server 2012 Server के ऊपर आ गया जिसके ऊपर हमने DHCP Server को इंस्टॉल कर रखा है और आपके सामने मैंने DHCP manager को ओपन किया हुआ है। यहाँ पे देखिए हमारा Server नेम हमें दिखाई दे रहा है 2012 dc1.king.jst। मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ, IPv4 को एक्सपेंड करता हूँ और यहाँ से हमारे स्कोप जो कि टेस्ट स्कोप है जिसका नाम, उसको एक्सपेंड करता हूँ। आपको दिखाता हूँ एड्रेस लीसेज में। यहाँ पे देखिए दो एड्रेस लीसेज इस समय इस Server ने प्रोवाइड कर रखी हैं, जिनमें से एक हमारा Windows 8 सिस्टम है pc1.king.jst और दूसरा जो यही Server है हमारा, इसके ऊपर दो NIC configured है। तो एक NIC के ऊपर हमने स्टैटिक IP configure किया हुआ है और दूसरे ने इसी Server से एक IP address ऑब्टेन कर लिया है। अब हम चाहते हैं कि ये जो PC है pc1.king.jst, इसके ऊपर एक IP address रिजर्व हो जाए। वो कोई भी IP address हो सकता है और यहाँ पे आपके network में ऐसा कोई भी सिस्टम हो सकता है जिसके ऊपर आप IP address को रिजर्व करना चाहते हैं। तो हम फॉर टेस्टिंग पर्पसेस इसी Windows 8 क्लाइंट के ऊपर एक IP address रिजर्व करते हैं। तो Reservation को कॉन्फ़िगर करने के लिए मैं यहाँ से Reservation को क्लिक करता हूँ। तो देखिए इस समय कोई भी Reservation हमारी कॉन्फ़िगर्ड नहीं है। मैं यहाँ से रिजर्वेशंस को राइट क्लिक करता हूँ और न्यू Reservation को सिलेक्ट करता हूँ। तो न्यू Reservation सिलेक्ट करते ही Reservation का नाम रख देता हूँ एनी नेम, मान लीजिए टेस्ट वन, और IP एड्रेस जो आप रिजर्व करना चाहते हैं मान लीजिए वो है 10.10.10.175। और यहाँ पे देखिए मेरे को उस कंप्यूटर के network इंटरफेस कार्ड का मैक एड्रेस यहाँ एंटर करना होगा जिसके लिए मैं ये Reservation करना चाहता हूँ। तो मैक एड्रेस हासिल करने के बहुत सारे तरीके हैं। आप कमांड प्रॉम्प्ट में जा सकते हैं और अपने कंप्यूटर का मैक एड्रेस देख सकते हैं। आप किसी दूसरे कंप्यूटर का मैक एड्रेस देखना चाहते हैं तो गेट मैक एक कमांड है जिससे आप किसी कंप्यूटर का मैक एड्रेस पता लगा सकते हैं, या फिर सबसे इजी और मेरे को जो सबसे पसंद है वो है ARP command, जिसके साथ ऑप्शन ए अगर हम लगाते हैं और एंटर प्रेस करते हैं तो आपके ARP table की एंट्रीज आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। इसमें हमारे दो इंटरफेसेस है, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि हमारे इस Server के ऊपर दो network इंटरफेस कार्ड कॉन्फ़िगर्ड हैं, एक के ऊपर स्टैटिक IP एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है और एक को डायनेमिक IP या इस Server ने IP एड्रेस प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे देखिए एक एड्रेस आ रहा है 10.10.10.160, जो कि मैंने अभी अभी आपको दिखाया था कि pc1.king.jst का IP एड्रेस है, यानी कि हमारे Windows 8 क्लाइंट का। और इसके सामने देखिए यहाँ पे इसका मैक एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है, इसको मार्क करते हैं तो ये देखिए ये मैक एड्रेस है। अगर आप इसको कॉपी करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ से एंटर प्रेस कर दीजिए और फिर यहाँ पे लाके कंट्रोल we press करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको ये मैक एड्रेस दिखाई दे रहा है।
तो इसके आगे कुछ स्पेस आ गया था, मैंने दो बार बैक स्पेस प्रेस किया तो हमारे पास वो मैक एड्रेस भी है जिसके साथ हमने अपने रिजर्व्ड आईपी एड्रेस को बाइंड करना है। इसके बाद हम ऐड बटन को क्लिक करते हैं तो देखिए हमारा ये फॉर्म खाली हो गया है और Reservation में कुछ नहीं आया है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। क्लोज बटन को क्लिक कीजिए और ऐसा करते ही देखिए आपको आपकी Reservation यहाँ पे दिखाई दे रही है जिसका नाम है टेस्ट वन और आईपी एड्रेस है 10.10.10.175। तो एक बार Reservation हो जाने के बाद जरा हम क्लाइंट पीसी के ऊपर जाके ये चेक करते हैं कि ये Reservation Configuration हमारी वर्क कर रही है या नहीं। तो देखिए मैं अपने Windows 8 वाले P C one dot king dot J S T client computer के ऊपर आ गया। यहाँ पे मैं अपने माउस पॉइंटर को लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पे लेके जाता हूँ, यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ। ऐसा करते देखिए यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है कमांड प्रॉम्प्ट एडमिन, इसको सिलेक्ट करता हूँ। ऐसा करने के बाद आईपी एड्रेस देखने के लिए हमारे पास एक कमांड होती है आईपीकॉन्फिग और उसको मैं एंटर करता हूं। तो देखिए इस समय इसके ऊपर जो आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है वो है 10.10.10.160। अब जरा एक बार आईपी एड्रेस को रिलीज करवाते हैं और उसे रिन्यू करवाते हैं। तो आईपी एड्रेस को रिलीज करवाने के लिए जो कमांड है वो है ipconfig forward slash release. हम एंटर की को प्रेस करते हैं तो इसने आईपी एड्रेस को रिलीज कर दिया है। अब दोबारा से आईपी एड्रेस ऑब्टेन करने के लिए एक बार पहले हम क्लियर स्क्रीन कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से कमांड दिख जाए। और अगर आपको कमांड देखने में अब भी दिक्कत हो तो आप इस वीडियो को एचडी क्वालिटी में देखें, जिससे आपको ये वीडियो और भी ज़्यादा क्लियर दिखेगी। तो मैं यहाँ पे कमांड एंटर करता हूँ ipconfig forward slash renew और एंटर की को प्रेस करता हूँ। तो देखिए ये आईपी एड्रेस ऑब्टेन करने की कोशिश कर रहा है और देखिए जब ये आईपी एड्रेस ऑब्टेन करेगा, अगर हमारी Configuration सही हुई तो इसको 10.10.10.175 एड्रेस मिलेगा। और देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर बिल्कुल इसको वही आईपी एड्रेस मिला है जो कि हमने इसके लिए रिजर्व किया था। इसका मतलब DHCP Reservation Configuration हमारी परफेक्टली वर्क कर रही है। चलिए क्वेश्चन टाइम, आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दें। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने अपने Server 2012 से Windows 8 पीसी का मैक एड्रेस देखने के लिए किस कमांड को यूज किया था। आपकी ऑप्शंस हैं A notepad, B get MAC या फिर C A R P hyphen A. आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम Windows Server 2012 में DHCP Reservation कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.